Good evening to all of you. मैं नैना अवस्थी SSC Utkarsh पर आप सभी प्यारे विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो वे विद्यार्थी जो फर्स्ट टाइम हमारी कक्षा से जुड़े हैं, तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन के बटन को प्रेस करेंगे ताकि हमारे वीडियोज की जो नोटिफिकेशन है ये आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। कक्षा को शुरू करने से पहले आपके प्रश्न का जवाब दे देते हैं, क्योंकि अभी थोड़ी ही देर में आप मुझसे पूछने वाले हो कि मैम पीडीएफ कहाँ से डाउनलोड करें। तो सिंपली यहाँ पर टेलीग्राम एप्लीकेशन पर टाइप करिएगा SSC Utkarsh, चैनल को कर लो ज्वाइन। वहां से जितने भी हमारे ये यूट्यूब सेशंस होते हैं सबके पीडीएफ प्रोवाइड कराए जाते हैं, बढ़िया से डाउनलोड करिए और नोट्स बनाइए। आइए शुरू करते हैं आज की क्लास को। तो देख लेते हैं कि कौन-कौन से प्यारे विद्यार्थी यहाँ से जुड़ चुके हैं। ठीक है, तो हमसे जुड़ चुके हैं आज नवीन, सचिन गौड़, कश्यप, बाबू, तितली, विकास कुमावत, म्यूजिक हॉल, अर्पिता गुप्ता। स्वागत है आप सभी का, है ना, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है बेटा। राकेश सिंह गुज्जर, I believe Sanjay, आप सभी का बहुत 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 स्वागत है। ठीक है, आइए और शुरू करते हैं आज की क्लास को। तो बेटा जैसे कि कल की हमारी जो क्लास थी उसमें मैंने आपसे एक बात कही थी, मैंने कहा था कि ब्लड ग्रुप के अंदर आरएच फैक्टर बचा हुआ है और एक डिजीज बचा हुआ है जिसे इरिथ्रोब्लास्टोफिटालिस डिजीज कहते हैं। ठीक है, तो कक्षा को शुरू करने से पहले बचे हुए दो पॉइंट्स करेंगे, उसके बाद हम ग्रंथियों पर चर्चा करेंगे। ठीक है, तो एक बार एक काम करते हैं, थोड़े बहुत प्रश्न यहाँ पर ग्रंथियों के करते हैं, एमसीक्यू करते हैं, फिर यहाँ पर बचा हुआ पार्ट करेंगे और ग्रंथियों पर लिखना शुरू कर देंगे। तो आइए शुरू करते हैं हमारी क्लास को। तो पहला पहला प्रश्न देखिएगा, नलिका विहीन ग्रंथि कौन सी होती है? आपको बताना है कि इनमें से कौन सी ऐसी ग्लैंड है जो बिना डक्ट की है। Option A exocrine, option B endocrine, option C mix, option D none. Answer करिएगा इसका फटाफट से। Ritansh Mishra, music hall, Arpita Gupta, Rahul Verma, good evening भाई, स्वागत है सबका। आंसर करो फटाफट से, जल्दी से बता दो मुझे कि इसका आंसर क्या होगा। आपको बताना है कि इनमें से कौन सी ऐसी ग्रंथि है जो नलिका विहीन होती है, मतलब जिसके पास में नलिका नहीं होती, डक्ट नहीं होती। ऑप्शन ए चेक करो यहाँ पर एक्सोक्राइन, ऑप्शन बी है एंडोक्राइन, ऑप्शन सी है यहाँ पर मिक्स और ऑप्शन डी है नन। आंसर करिएगा जल्दी से। चलो देखो, कुछ एक विद्यार्थी यहाँ पर मुझे कुछ एक विद्यार्थी यहाँ पर बी लिख के दे रहे हैं और कुछ एक विद्यार्थी यहाँ पर ए लिख के दे रहे हैं, तो इसका मतलब ए या बी दोनों में से ही कोई आंसर होगा। चलो देखते हैं यहाँ पर कि कौन सा प्यारा विद्यार्थी मुझे आंसर कर पाएगा। चलो कुछ एक विद्यार्थी कह रहे हैं कि मैम आपका नाम क्या है, तो सत्येंद्र कुमार, तुम तो मेरे पुराने स्टूडेंट रहे हो, पुरानी कक्षाओं में आए हो, तुम्हें तो पता ही है कि मेरा नाम नयना अवस्थी है, फिर भी यहाँ पर यही कमेंट कर रहे हो कि मैम आपका नाम क्या है, तो मेरा नाम यहाँ पर नयना अवस्थी है भाई, है ना, सुन लिया होगा तुमने। चलो पहले क्वेश्चन का जवाब दो फटाफट से।
वेरी गुड। चलो वे विद्यार्थी जिन्होंने यहाँ पर, है ना, जिन्होंने यहाँ पर मुझे बी आंसर दिया है उनका बिल्कुल सही है। नोट कर लीजिएगा कि अंतःस्रावी ग्रंथियां या जो एंडोक्राइन Glands होती है इनके पास में कोई भी ग्लैंड नहीं होती, इनके पास में कोई भी नलिका नहीं होती। तो जिस जिसने यहाँ पर बी आंसर किया है उनका बिल्कुल सही है। तो नोट कर लेना कि भाई अंतःस्रावी जो ग्रंथि होती है इसका दूसरा नाम ही नलिका विहीन होता है, ठीक है, इसका दूसरा नाम ही नलिका विहीन ग्रंथि होता है, ठीक है, नलिका विहीन ग्रंथि होता है। जबकि हमसे कोई कह दे कि ये बताओ कि नलिका युक्त ग्रंथि कौन सी होगी, तो बहिस्रावी नलिका युक्त ग्रंथि होती है, ठीक है। तो यहाँ पर लिख लेना कि जो एक्सोक्राइन है ये नलिका युक्त यानी डक्ट ग्लैंड के नाम से जानी जाती है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं प्रश्न संख्या एक बार दो की। हार्मोन बने होते हैं, आपको बताना है कि हार्मोन किससे बने होते हैं। Option A only protein, option B केवल वसा, ऑप्शन सी प्रोटीन वसा अन्य जटिल पदार्थ, ऑप्शन डी ब्लड से। इसका आंसर करिएगा फटाफट से, जल्दी से बताओ कि जो हार्मोन है ये हार्मोन किससे बने होते हैं। क्या ये केवल प्रोटीन से बने होते हैं, क्या ये केवल वसा से बने होते हैं, क्या ये प्रोटीन वसा और जटिल पदार्थों से बने होते हैं, या फिर ये रक्त से बने होते हैं। इसका आंसर करो, जल्दी से आंसर करिएगा, जल्दी से आंसर करिए बेटा। Nirma Meena, Ankit Wasnik, Pooja Jatav, music hall, Nisha Verma, Bittu Sharma, Sanjay, क्या बात है भाई, कैसे कैसे नाम रख रखे हैं, कोई शर्मा कोई वर्मा, है ना, लगातार ऐसे ही चल रहा है। पुष्पेंद्र जाट, कश्यप, सभी विद्यार्थी कोशिश कर रहे हैं भाई, है ना। मोहित चौधरी, ये बाबा मोहित चौधरी, इसने गलत आंसर किया है आज पहली बार, है ना, तो ठीक ठाक इंटेलिजेंट सा लड़का है, लेकिन आज पता नहीं क्यों ये गलत आंसर कर रहा है। इधर देखो, हमसे कोई पूछे कि भाई ये बताओ कि हार्मोन किससे बने होते हैं, तो जो हार्मोन होते हैं ये हार्मोन आपके प्रोटीन, वसा और अन्य जटिल पदार्थों से बने होते हैं, ठीक है। तो ध्यान रख लेना कि हार्मोन जो होते हैं ये हार्मोन आपके प्रोटीन, वसा और अन्य जटिल पदार्थों से बने होते हैं। कोई हमसे कहे कि मैम ये बताओ कि केवल प्रोटीन क्या होते हैं, तो केवल प्रोटीन आपके एंजाइम होते हैं, ठीक है, लिख लेना, एंजाइम होते हैं। जो एंजाइम्स होते हैं ये केवल प्रोटीन के बने होते हैं। जबकि हमसे कोई पूछे कि ये बताओ कि हार्मोन किससे बने होते हैं, तो हार्मोन में आपके प्रोटीन भी होगा, फैट भी होगा और साथ साथ में कुछ जटिल पदार्थ भी होंगे जिनको आप स्टेरॉइड्स के नाम से जानते हो, ठीक है। तो ध्यान रख लेना, इसका आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा। एक दो प्रश्न और करते हैं। शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? आपको बताना है कि शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है। लीवर है, ऑप्शन बी थायराइड है, ऑप्शन सी पीयूष ग्रंथि है, ऑप्शन डी पीनियल ग्लैंड है। इसका आंसर करो फटाफट से, जल्दी से बताओ भाई कि इसका उत्तर क्या होगा। आपको बताना है कि शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है ना, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है। Option A liver, option B thyroid, option C pituitary यानी पीयूष, ऑप्शन डी पीनियल ग्रंथि। इसका आंसर करिएगा, चलो सोनू यादव, कश्यप, विकास, केशव सैनी, पिंकू, गोविंद नवल, ध्यानेश्वर, बाबा मोहित चौधरी, सभी विद्यार्थी आंसर कर रहे हैं। चलो देखिएगा, इस प्रश्न का उत्तर नोट कर लेना भाई। अगर हमसे पूछे कि शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है, तो शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि लीवर होती है। नोट कर लेना कि इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पर लीवर। एक बात का ध्यान रखा, रखना कि हमसे पूछे कि ये बताओ कि थायराइड ग्रंथि क्या होगी, तो यहाँ पर ध्यान रख लीजिएगा कि सबसे बड़ी एंडोक्राइन ग्लैंड होती है, ये सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि होती है, ठीक है, सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि, अंतःस्रावी ग्रंथि आपके यहाँ पर थायराइड होती है। जबकि हमसे पूछे कि ये बताओ कि छोटी वाली अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी होगी, तो पीयूष और पीनियल दोनों ही आपके छोटी छोटी सी अंतःस्रावी ग्रंथियां होती है। तो ये भी ध्यान रख लेना कि जो पीनियल है, इन दोनों में से भी कंपेयर करो तो जो पीनियल है ये सबसे छोटी, सबसे छोटी एंडोक्राइन ग्लैंड है, स्मॉलेस्ट एंडोक्राइन ग्लैंड है, ठीक है, अंतःस्रावी ग्रंथि है। ये लो, आगे बढ़ते हैं, एक आध प्रश्न को और करते हैं। तो नेक्स्ट प्रश्न देखिएगा, निम्न में से कौन सी ग्रंथि हेडमास्टर ग्लैंड के नाम से जानी जाती है? आपको बताना है कि इनमें से कौन सी ग्रंथि हेडमास्टर ग्लैंड के नाम से जानी जाती है। Option A pituitary, option B hypothalamus, option C pineal, option D यहाँ पर एड्रिनल। इसका आंसर करिएगा फटाफट से, जल्दी जल्दी से बताओ यहाँ पर कि इनमें से कौन सी ऐसी ग्रंथि है जिसको आप यहाँ पर हेडमास्टर ग्लैंड के नाम से जानते हो। पीयूष को जानते हो, हाइपोथैलेमस को जानते हो, पीनियल को जानते हो या एड्रिनल को जानते हो? इसका उत्तर करो। अरे सचिन मेघवाल, पहले जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं बेटा उसके उत्तर दे दो। आरपीएफ के एप्लीकेशन में जब कक्षा शुरू होगी, जब कक्षा आएगी तो आपके पास में नोटिफिकेशन आ जाएगा, है ना। तो चिंता मत किया करो बेटा, है ना। ज्यादा चिंता करने से विटामिन सी अवशोषित हो जाता है और विटामिन सी अवशोषित हो गया तो तुम्हें यहाँ पर डिमेंशिया हो जाएगा, तो परीक्षा में भारी पड़ जाएगा बेटा, है ना। तो जब जब जो जो होना है तब तब सो सो हो जाएगा, इसलिए चिंता मत करो। जब क्लास शुरू होगी तो नोटिफिकेशन आ जाएगा। फिलहाल यहाँ पर आंसर करो, जल्दी से बताओ कि हेडमास्टर ग्लैंड कौन सी होती है, जल्दी से बताओ। वेरी गुड, चलो सभी विद्यार्थी यहाँ पर कोशिश कर रहे हैं, कुछ एक विद्यार्थी यहाँ पर गलत भी आंसर दे रहे हैं, पर कोई फर्क नहीं पड़ता भाई, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। तो कुछ एक विद्यार्थियों ने सही उत्तर दिया है, नोट कर लेना, इसका हो जाएगा हाइपोथैलेमस, ठीक है, हाइपोथैलेमस। अब एक बात का ध्यान रखना, एक बात का ध्यान रखिएगा, पुराने जो एनसीईआरटीज है, इन पुराने एनसीईआरटीज में एक प्रश्न बहुत ज्यादा फेमस था कि मानव के शरीर की मास्टर ग्रंथि किसको कहते हैं, मास्टर ग्लैंड किसको कहते हैं। तो मास्टर ग्लैंड तो कहते हैं पीयूष ग्रंथि को, पिट्यूटरी ग्लैंड को। लेकिन फिर बाद में जैसे जैसे ब्रेन की स्टडी हुई वैसे वैसे हमें ये समझ में आने लगा कि पीयूष ग्रंथि या पिट्यूटरी को भी कंट्रोल ब्रेन का एक पार्ट करता है, जिसको हम हाइपोथैलेमस के नाम से जानते हैं। यही हाइपोथैलेमस वर्तमान में हेडमास्टर ग्लैंड के नाम से जाना जाता है या फिर master of the master gland के नाम से जाना जाता है। तो नोट कर लेना भाई कि इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पर हाइपोथैलेमस, ठीक है। हमसे पूछे कि ये बताओ कि मैम हाइपोथैलेमस क्या कोई ग्रंथि होती है क्या, तो हम कहेंगे कि बेटा ग्रंथि तो नहीं होती, ये ब्रेन का पार्ट होती है, ठीक है। तो लिख लेना कि ये मस्तिष्क का भाग होता है, मस्तिष्क का भाग होता है। इसको आप यहाँ पर हेडमास्टर ग्लैंड के नाम से जानते हो। अब एक बात और समझ जाना यहाँ पर, है ना, जैसे कि आपसे पूछ ले कि ये बताओ कि हाइपोथैलेमस को क्या एंडोक्राइन ग्लैंड के अंदर गिनेंगे क्या, काउंट करेंगे क्या, तो हम कहेंगे कि हाइपोथैलेमस को एंडोक्राइन ग्लैंड के अंदर काउंट नहीं कहे, करेंगे, इसको हम स्यूडो एंडोक्राइन ग्लैंड कहते हैं। तो यही पर लिख लेना कि हाइपोथैलेमस को झूठी अंतस्त्रावी ग्रंथि कहते हैं। लिखो यहाँ पर झूठी अंतस्त्रावी ग्रंथि, स्यूडो एंडोक्राइन ग्लैंड, ठीक है। लिख लेना कि इसको स्यूडो एंडोक्राइन ग्लैंड के नाम से जानते हैं। चलो अब यहाँ पर लिखना शुरू करते हैं भाई, ग्रंथि वाला चैप्टर चल रहा है तो ग्रंथि वाले चैप्टर में हमें पढ़ना तो पड़ेगा, और पढ़ना पड़ेगा तो यहाँ से शुरू करते हैं, ठीक है। तो एक पेपर यहाँ पर ऐड करती हूँ और यहाँ पर लिखवाना शुरू करती हूँ। तो सबसे पहले यहाँ लिखिएगा ग्रंथियां या ग्रंथि, Glands. सबसे पहले तो यहाँ पर ध्यान रखना कि हमें पूछे कि ये बताओ कि जो ग्रंथि है ये ग्रंथि हम किसको कहते हैं, तो हम कहेंगे कि चाहे तो कोई कोशिका हो यानी सेल हो, चाहे कोई उत्तक हो यानी कि टिश्यू हो, चाहे कोई अंग ही क्यों ना हो, चाहे कोई ऑर्गन ही क्यों ना हो, अगर उनमें से कोई ना कोई रस निकल रहा है तो ऐसे भाग को हम ग्रंथि के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो यही पर लिख लेना भाई कि हमसे ये पूछ ले कि ये बताओ सबसे पहले कि ग्रंथि बोलते किसको हैं, ग्लैंड होता क्या है, तो इसकी परिभाषा नोट करिएगा, लिखिएगा चाहे तो कोई आपके कोशिका हो यानी कि सेल हो, ठीक है, या चाहे कोई आपके यहाँ पर उत्तक हो यानी कि टिश्यू हो, या चाहे कोई हमारे पास में यहाँ पर अंग ही क्यों ना हो, ऑर्गन ही क्यों ना हो, अगर इनमें से कोई ना कोई रस निकल रहा है, कोई ना कोई जूस सिक्रीट हो रहा है, तो ऐसे भाग को हम यहाँ पर ग्रंथि के नाम से जानते हैं। तो लिख लेना चाहे कोशिका हो, चाहे उत्तक हो, चाहे अंग हो, जिनमें से जिनमें से कोई रस निकलता हो, कोई रस निकलता हो, मतलब कोई फ्लूइड निकलता हो, उसको हम यहाँ पर ग्रंथि के नाम से जानते हैं। तो सबसे पहले तो इसकी परिभाषा नोट कर लेना। अब हम करेंगे भाई कि जो ग्रंथियां होती है, ये ग्रंथियां होती कितने प्रकार की है। तो नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर लिखिएगा, लिखिएगा ग्रंथियों के प्रकार, है ना, ग्रंथियों के प्रकार। तो नोट करती हूँ, यहाँ पर लिखना शुरू करती हूँ। लिखो यहाँ पर टाइप्स ऑफ ग्लैंड, ग्रंथियों के प्रकार, ग्रंथियों के प्रकार, टाइप्स। चलो ध्यान रखना कि ग्रंथियां हमारी यहाँ पर तीन प्रकार की होती है। नंबर वन होती है एक्सोक्राइन या बहिस्त्रावी ग्रंथि, नंबर टू होती है अंतःस्रावी या फिर एंडोक्राइन ग्लैंड, और नंबर थ्री होती है मिश्रित ग्रंथि है। तो तीन प्रकार की यहाँ पर ग्रंथियां लिख लेना भाई। पहले पहले लिखना यहाँ पर बहिस्त्रावी, बहिस्त्रावी या जिसको अंग्रेजी में हम यहाँ पर एक्सोक्राइन कहते हैं, एक्सोक्राइन कहते हैं। सेकंड नंबर लिखिएगा यहाँ पर अंतःस्रावी, अंतःस्रावी या जिसको हम यहाँ पर एंडोक्राइन कहते हैं। और थर्ड लिख लीजिएगा यहाँ पर मिश्रित, मिश्रित या जिसको हम यहाँ पर मिक्स ग्लैंड कहते हैं, ठीक है, मिक्स ग्लैंड कहते हैं। तो ये तीन प्रकार बनाने हैं आपको। नंबर वन लिखना है एक्सोक्राइन, नंबर सेकंड लिखना है यहाँ पर एंडोक्राइन, नंबर थर्ड यहाँ पर लिखना है आपको मिश्रित ग्रंथि। अब देखो एकाध विद्यार्थी, एकाध विद्यार्थी हमारे इतने ज्यादा एडवांस है कि मुझे यहाँ पर पीयूष ग्रंथि से निकलने वाले हार्मोन बता रहे हैं। तो अर्पिता यहाँ पर जितने भी हार्मोन है ना सबके नाम लिख दो तुम, है ना, सभी के नाम लिख लेना। पहले यहाँ पर देखिएगा कि आपसे पूछे कि ये बताओ मैडम तीनों के अंदर क्या डिफरेंस है, तो अब यहाँ पर गौर से देखना, अभी समझ में आ जाएगा आपको कि इन तीनों के अंदर क्या डिफरेंस है। आज के बाद में कभी नहीं भूलोगे, कोई भी नींद में से उठा के पूछ लेगा कि ये बता दो कि ग्रंथियां क्या है, तो तुरंत उनको आंसर कर दोगे कि इसको भाई ग्रंथि कहते हैं। देखो देखिएगा, सबसे पहले ध्यान रखना कि चाहे कोई कोशिका हो चाहे कोई कोशिकाओं का समूह हो जिसको हम उत्तक कहते हैं, अगर इसमें से कोई रस निकलेगा तभी ये ग्रंथि कहलाएगा, ठीक है। तो इसमें से यहाँ पर देखो पहले रस निकालते हैं, तो मेरे को तो पिंक कलर कुछ ज्यादा ही पसंद है, तो मैं यहाँ पर जो रस निकाल रही हूँ ये पिंक कलर का निकाल रही हूँ, ठीक है। चलो अब देखिएगा, एक बार चित्र बना देती हूँ फिर यहाँ पर क्लियर कर दूंगी आपको। अब देखिएगा, गौर से देखिएगा भाई, अगर हमसे कहे कि मैम ये बताओ कि बहिस्त्रावी किसको बोलते हैं और अंतःस्रावी किसको बोलते हैं, तो हम कहेंगे कि मैम देखो जो बहिस्त्रावी ग्रंथि होती है ना, इससे जो रस निकलता है ये रस किसी ना किसी नलिका से होता हुआ हमारे अंगों तक पहुंचता है। तो ऐसी जो ग्रंथि होगी ना, इस ग्रंथि को हम बहिस्त्रावी या फिर एक्सोक्राइन ग्लैंड के नाम से जानते हैं। लेकिन जब हमसे पूछे कि ये बताओ कि अंतःस्रावी या अंतः अंतःस्रावी या एंडोक्राइन क्या होगी? तो हम कहेंगे कि देखो मैम, जो ग्रंथि होती है ना, इस ग्रंथि से निकलने वाला जो द्रव है ना, ये किसी भी नलिका में नहीं जाता, ये सीधे ही हमारे खून में मिश्रित हो जाता है, खून में मिल जाता है और खून से यहाँ पर हमारे टारगेटेड ऑर्गन तक पहुंच जाता है। ऐसी ग्रंथियों को हम अंतःस्रावी या एंडोक्राइन ग्लैंड कहते हैं। अब यहाँ पर देखो एक ऐसा उदाहरण बताऊंगी कि आप जिंदगी के अंदर कभी नहीं भूलोगे। तो अभी जैसे यहाँ पर गर्मियों का मौसम चल रहा है तो हमारे घरों के अंदर हम कूलर वूलर तो भरते ही हैं, जनरली बच्चों की ही बारी आती है कूलर भरने में, बोतल भरने में, है ना, तो आपकी भी बारी आती होगी। तो ध्यान रखना भाई कि नल को चालू करके एक पाइप लगाते हो और पाइप लगाने के बाद में कूलर को भरते हो, ठीक है। तो ध्यान रख लेना कि नल जो होगा, ये नल आपकी ग्रंथि हो गया, वो पाइप जो हो गया वो यहाँ पर डक्ट या फिर नलिका हो गया, और वो जो कूलर हो गया ये कूलर आपका ऑर्गन हो गया, अंग हो गया। तो इस उदाहरण के माध्यम से आप कह सकते हो कि मैम ऐसी ग्रंथियां जिसमें से निकलने वाला रस है, ये रस अगर नलिका से बहता हुआ अंग के पास में पहुंच जाए तो ऐसी ग्रंथि को हम यहाँ पर बहिस्रावी या एक्सोक्राइन ग्लैंड के नाम से जानते हैं। I hope यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब दूसरी बात करते हैं कि मैम अंतःस्रावी का भी हमको एक बढ़िया सा उदाहरण बताओ आप, ठीक है। तो ध्यान रखना कि जब हम नहाते हैं, अभी गर्मियों के अंदर नहाते हैं, तो नहाते समय हम क्या करते हैं, शावर को ऑन करते हैं। शावर को ऑन करते ही सीधा पानी हमारे ऊपर गिरता है। तो मैं कहूंगी कि आपका जो वो शावर है ये एक ग्रंथि है, इसमें से निकलने वाला जो रस है ये रस यहाँ पर उसका रस है, और आप यहाँ पर मैं कहूंगी खून हो या फिर ऑर्गन हो, तो ऐसी जो ग्रंथि होगी उसको आप एंडोक्राइन ग्लैंड या फिर अंतःस्रावी ग्रंथि के नाम से जानते हो। चलो अब इतना इतना तो मैंने आपको बता दिया। अब एक आध विद्यार्थी कह रहा है कि मैं तो बाल्टी से ही भरता हूँ। अरे तो बेटा बाल्टी से भरते हो अच्छी बात है, लेकिन कभी नल लगाओ ना तो याद करना कि मैम ने एक कॉन्सेप्ट बताया था, वो कॉन्सेप्ट हमारा एक्सोक्राइन ग्लैंड का था। देखो कितने तेजस्वी बालक और बालिकाएं हैं मेरे, है ना, कि मुझे ऐसे ऐसे उदाहरण बताते हैं जिसकी कोई हद नहीं है। चलो अब यहाँ पर देखना एक चीज और समझाने वाली हूँ। देखो हमसे एक बात और पूछते हैं कि ये बताओ कि ये जो ग्रंथि है इस ग्रंथि को और किस नाम से जानते हैं। तो हम कहेंगे कि देखो यहाँ पर नलिका लगी हुई है, यहाँ पर डक्ट लगी हुई है, और ये जो रस है ये रस यहाँ पर इस नलिका के माध्यम से पहुंचता है, तो इसी ग्रंथि को हम नलिका युक्त ग्रंथि कहते हैं। लिख लो यहाँ पर कि इसको नलिका युक्त ग्रंथि कहते हैं, डक्ट ग्लैंड कहते हैं। ये लो इंग्लिश का डक्ट ग्लैंड कहते हैं। आगे बढ़ो, हमसे कहे कि ये बताओ कि अंतःस्रावी ग्रंथि को क्या कहेंगे, तो हम कहेंगे कि अंतःस्रावी ग्रंथि जो होती है इसमें कोई पाइप होता ही नहीं है, कोई नली होती ही नहीं है। तो इस ग्रंथि को आप यहाँ पर, मैं यहाँ लिख रही हूँ, इस ग्रंथि को आप यहाँ पर नलिका विहीन ग्रंथि कहते हो, ठीक है, नलिका विहीन ग्रंथि कहते हो, डक्टलेस ग्लैंड कहते हो। ये लो, डक्टलेस ग्लैंड कहते हो। चलो अब एक बात का ध्यान रखना कि हमसे पूछे कि ये बताओ मैम कि जो बहिस्रावी ग्रंथि से ये जो रस निकल रहा है इस रस का नाम क्या है, तो ध्यान रखना बहिस्रावी ग्रंथि से जो रस निकलता है उसको हम यहाँ पर एंजाइम के नाम से जानते हैं, ठीक है, उसको हम यहाँ पर एंजाइम के नाम से जानते हैं। जबकि हमसे पूछे कि ये बताओ कि एंडोक्राइन ग्लैंड से जो रस निकलता है इस रस को क्या कहेंगे, तो इस रस को हम यहाँ पर हार्मोन के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देती हूँ कि इसका जो रस है ये हार्मोन कहलाता है, हार्मोन कहलाता है। तो ये मोटा मोटा दोनों में अंतर बता दिया है ना, और तरीका बता दिया किसका क्या नाम है, सब कुछ समझा दिया। अब बढ़ते हैं यहाँ पर, भाई तीसरी वाली बुरा मान जाएगी, बोलेगी कि बहिस्त्रावी या अंतःस्रावी के बारे में ही पढ़ाए जा रहे हो, पढ़ाए जा रहे हो, हमारे बारे में भी पढ़ाओ। तो ध्यान रखना ऐसी कोई ग्रंथि जिसमें अंतःस्रावी ग्रंथि वाला भी भाग हो और बहिस्रावी ग्रंथि वाला भी भाग हो, मतलब एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन दोनों वाला भाग हो, ऐसी ग्रंथि को आप मिश्रित ग्रंथि के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो यहीं पर लिख लेना कि ये हो जाएगी यहाँ पर दोनों वाली, मतलब इसमें इसमें यहाँ पर एंजाइम भी निकलेगा और हार्मोन भी निकलेगा। तो लिखो कि ये हो जाएगा बहिस्रावी, बहिस्रावी प्लस अंतःस्रावी, अंतःस्रावी मतलब एंडो प्लस एक्सो, ठीक है। मतलब क्या हो गया, एंडो प्लस एक्सो दोनों मिलाकर के आपके मिश्रित ग्रंथि के नाम से जाने जाते हैं। अब यहाँ पर देखो हम कुछ एक एग्जाम्पल करेंगे, क्योंकि एग्जाम्पल बार बार हमें परीक्षा में पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पर, यहाँ पर लिखती हूँ मैं बहिस्रावी के उदाहरण, पहले बहिस्रावी के उदाहरण लिख रही हूँ, एक्सोक्राइन के एग्जाम्पल लिख रही हूँ, क्योंकि एंडोक्राइन पर तो पूरा पूरा चैप्टर ही रहने वाला है, तो उसके क्या ही उदाहरण लिखे। तो यहाँ पर पहला पहला उदाहरण लिखिएगा लार ग्रंथियां, लार ग्रंथियां जिसको आप सलाइवरी ग्लैंड कहते हो। नंबर सेकंड लिखिएगा पसीने वाली ग्रंथियां, है ना, जिसको आप स्वेट ग्लैंड कहते हो, पसीने वाली ग्रंथियां। तीसरा लिख लीजिएगा स्तन ग्रंथियां, जिसको आप मेमोरी Glands कहते हो, ठीक है, मेमोरी Glands कहते हो। चौथा लिख लीजिएगा अश्रु ग्रंथियां, अश्रु ग्रंथियां जिसको आप टीयर ग्लैंड कहते हो, ठीक है, टीयर ग्लैंड कहते हो। इसके अलावा एक और नाम लिख लेना लीवर का, ठीक है, लीवर का। तो ध्यान रख लेना, आपसे मोटा मोटा अगर पूछ ले कि ये बता दो भाई कि जो बहिस्रावी ग्रंथि है, इस बहिस्रावी ग्रंथि से, इस बहिस्रावी ग्रंथि के एग्जाम्पल कौन कौन है, तो हम कहेंगे कि देखो मैम लार ग्रंथियां, पसीने वाली ग्रंथियां, स्तन ग्रंथियां, अश्रु ग्रंथियां, लीवर वाली ग्रंथियां, ये सारी की सारी जो ग्रंथियां है ये बहिस्रावी या फिर एक्सोक्राइन का एग्जाम्पल होती है। अब एक बात का ध्यान रखना, हमसे पूछे कि ये बताओ कि तीनों Glands को मिला करके सबसे बड़ा कौन, तो तीनों ग्रंथियों को मिला करके सबसे बड़ी जो ग्रंथि है वो लीवर होती है, ठीक है। तो यही पर लिख लेना कि तीनों ग्रंथियों को मिलाकर सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है। तो हमें पेपर में पूछते हैं कि सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है, सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है, या फिर हमें पूछ ले सबसे बड़ी बहिस्त्रावी ग्रंथि कौन सी, सबसे बड़ी बहिस्त्रावी ग्रंथि कौन सी, तो हम कहेंगे कि चिंता की कोई बात नहीं है, जब लीवर हमारे साथ है तो इसका आंसर यहाँ पर लीवर होगा, ठीक है। तो ध्यान रख लेना, चाहे सबसे बड़ी पूछे चाहे सबसे बड़ी बहिस्त्रावी पूछे, दोनों का उत्तर आपका यहाँ पर लीवर जाएगा, ठीक है। लीवर हो गया यहाँ तक। आगे बढ़ते हैं, चलो एक चीज और रह गई है उसको भी यहाँ पर थोड़ा सा देख लेते हैं। जैसे कि कई बार हमसे पूछते हैं कि ये बताओ कि एंजाइम और हार्मोन में क्या डिफरेंस है, है ना, एंजाइम और हार्मोन में क्या डिफरेंस है। तो सबसे पहले तो भाई उत्पत्ति का ही डिफरेंस है। एंजाइम जो होते हैं ये एंजाइम आपके बहिस्त्रावी ग्रंथि में होते हैं, एक्सोक्राइन ग्रंथि में होते हैं, ठीक है, एक्सोक्राइन ग्रंथि से निकलते हैं, जबकि हार्मोन आपके अंतःस्रावी से निकलेंगे। ये लो, एंडोक्राइन या फिर अंतःस्रावी से निकलेंगे। सेकंड यहाँ पर ध्यान रखना कि जितने भी दुनिया के एंजाइम हैं ये सभी के सभी प्रोटीन से बने होते हैं, ठीक है, ये सभी के सभी आपके प्रोटीन से बने होते हैं, मेडअप ऑफ प्रोटीन, ठीक है, प्रोटीन से बने होते हैं। जबकि हमसे पूछे कि हार्मोन किससे बनते हैं, तो हार्मोन में प्रोटीन भी होगा, फैट भी होगा और भी बहुत से पदार्थ हो जाएंगे। तो मोटा मोटा यहाँ पर लिख देती हूँ कि हार्मोन जो होता है ये हार्मोन जटिल पदार्थों से मिलकर के बना होता है, कॉम्प्लेक्स मटेरियल से मिलकर के बना होता है। जैसे कि हम कह सकते हैं कि प्रोटीन हो गया, स्टेरॉइड्स हो गया आदि, ठीक है, स्टेरॉइड्स हो गया आदि, ये लो, ठीक है। तो I hope यहाँ तक आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि एंजाइम और प्रोटीन के अंदर डिफरेंस क्या होता है, तो ये भी आपने नोट कर लिया होगा। आगे बढ़ते हैं और अब यहाँ पर लिखना शुरू करते हैं कि भाई एंडोक्राइन जो ग्लैंड है, अंतःस्रावी जो ग्रंथि है, इस अंतःस्रावी ग्रंथि में कौन कौन आता है। तो आज मैं आपको मानव का एक ऐसा चित्र बनवाऊंगी जिसको आपकी कॉपी में आपको भी नोट करना है। हालांकि आपको वो मानव तो कहीं से लगेगा नहीं, लेकिन याद करने के हिसाब से वो चित्र आपके लिए महत्वपूर्ण रह सकता है। तो हेडिंग डाल के लिखती हूँ मैं यहाँ पर अंतःस्रावी ग्रंथि। अब आपका चैप्टर शुरू हो गया है, ठीक है, अंतःस्रावी ग्रंथि, एंडोक्राइन Glands, एंडोक्राइन Glands. विशेषता क्या होती है, क्या अंतर होता है, सब कुछ आपने पीछे पढ़ लिया है, ठीक है। अब यहाँ पर एक डायग्राम बनाइएगा और डायग्राम को देख करके बिल्कुल भी किसी को हंसना वसना नहीं है भाई, है ना। अपनी कॉपी में वैसा का वैसा डायग्राम बनाना है आपको, ठीक है, ताकि आपको भी एग्जैक्टली पता हो सके कि भाई जो ग्रंथियां है इन ग्रंथियों की लोकेशन क्या है। देखिएगा तो सबसे ऊपर एक डॉट लगाना यहाँ पर, उसके नीचे यहाँ पर एक मटर बनाना, गले के अंदर यहाँ पर अंग्रेजी का एच बनाते हैं, देखो अंग्रेजी का एच बनाते हैं। इसी अंग्रेजी के एच के अंदर यहाँ पर कोनों कोनों के अंदर चार छोटे डॉट लगा देती हूँ, ठीक। सीने के अंदर लोगों के जलन होती है, लेकिन मैं कह रही हूँ कि एक ग्रंथि होती है जिसको आप थाइमस कहते हो, ठीक है। तो सीने के अंदर भी यहाँ पर एक डॉट लगा देना। फिर आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं किडनी की। तो ये किडनी है भाई, है ना, ये किडनी है। इस किडनी के ऊपर हम कैप लगाएंगे। देखो तो किडनी के ऊपर कैप लाइक स्ट्रक्चर में भी एक ग्रंथि होती है, ठीक है। नेक्स्ट, महिला अगर है तो महिला की एब्डोमिनल जो कैविटी है, उदर गुहा जो है, वहां पर गोल गोल आकार के यहाँ पर अंडाशय होते हैं। और अगर कोई पुरुष है तो पुरुष की उदर गुहा से बाहर की तरफ दो यहाँ पर वृषण लटके रहते हैं। तो ये डायग्राम आपको अपनी कॉपी के अंदर बनाना है, ठीक है। तो सबसे पहले ये डायग्राम यहाँ पर देख लो भाई, है ना, डायग्राम देख लो। मोटा मोटा अगर कोई कहे कि मैम ये बताओ ये क्या डायग्राम बनाया है, तो हम कहेंगे कि बेटा लोकेशन के हिसाब से हमें ऐसा ही डायग्राम बनाना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो कि नंबर वन जो ग्रंथि है जो कि आपको माथे के ऊपर दिख रही है ना, हेड वाले पोर्शन में दिख रही है, इसका नाम यहाँ पर नोट करना। पहली का नाम है पीनियल, फर्स्ट का नाम लिखिएगा पीनियल, सेकंड का नाम लिखिएगा यहाँ पर लिखिएगा पीयूष, पीयूष। थर्ड नंबर पर यहाँ पर गले के अंदर जो अंग्रेजी के एच आकार की दिख रही है, इस ग्रंथि का नाम लिखना है ना, इसका नाम लिखिएगा थायराइड, थायराइड। गले के अंदर अंग्रेजी के एच आकार की थायराइड। इसी थायराइड के चारों कोनों पर जो छोटे छोटे से यहाँ पर डॉट लगा करके मैंने बनाई है, इस ग्रंथि का नाम लिखिएगा, इस ग्रंथि का नाम हो जाएगा पैराथायराइड, ठीक है, पैराथायराइड, पैराथायराइड। नेक्स्ट, सीने के अंदर जलन की जगह एक ग्रंथि लिखिएगा, नाम है इसका थाइमस, ठीक है। तो हमसे कोई कहे कि ये बताओ कि सीने के अंदर कौन होती है, तो सीने के अंदर आपके थाइमस ग्रंथि होती है, ठीक है, थाइमस ग्रंथि होती है। लास्ट यहाँ पर देखो किडनी के ऊपर कैप लाइक स्ट्रक्चर में जो आपको ग्रंथि दिख रही है, इसको आप यहाँ पर एड्रिनल ग्रंथि के नाम से जानते हो, तो इसका नाम लिख लो यहाँ पर एड्रिनल ग्रंथि, एड्रिनल ग्रंथि। संख्या कितनी है तो दो दिख रही है आपको, है ना, यहाँ पर बोर्ड पर दिख ही रही है कि संख्या कितनी हो जाएगी, दो। नेक्स्ट देखिएगा, अगर फीमेल है तो फीमेल के अंदर, है ना, फीमेल के अंदर गोल गोल आकार के अंडाशय होते हैं, तो लिख लेना कि फीमेल की बॉडी के अंदर ओवरीज या फिर अंडाशय होते हैं। ये अंडाशय किसके पास होंगे, तो फीमेल के पास होंगे, महिला के पास होंगे, ठीक है, महिला के पास होंगे। अगर कोई पुरुष है तो पुरुष के अंदर उदर गुहा से बाहर की तरफ दो वृषण लटके रहेंगे, तो यहाँ पर लिख लो भाई कि जो वृषण है ये वृषण आपके पुरुष के पास होंगे, ठीक है, पुरुष के पास होंगे।
तो छह नंबर वो हो गया, सेवन नंबर यहाँ पर अंडाशय लिख देती हूँ और आठवें नंबर पर यहाँ पर वृषण लिख देती हूँ। चलो तो ये वाला डायग्राम बना लेना अपनी कॉपी पर, और अपनी कॉपी में बनाने के बाद में ये सारा का सारा लिख देना, ठीक है। तो देख लो, अगर आपसे पूछ ले कि ये बताओ कि भाई पीनियल ग्रंथि जो होती है, ये पीनियल ग्रंथि कहाँ स्थित होती है, तो भले ही ये डायग्राम आपको बहुत लोकल सा लग रहा होगा, लेकिन यहाँ से आपको एक चीज़ समझ में आ गई कि सबसे ऊपर की तरफ पीनियल है, सेकंड नंबर पर पीयूष है, मतलब माथे वाले पोर्शन में, हेड वाले पोर्शन में यहाँ पर पीनियल और पीयूष होती है। अच्छा, गले के पोर्शन में कौन होगी, थ्रोट वाले पोर्शन में कौन होगी, तो थ्रोट वाले पोर्शन में थायराइड ग्रंथि होगी जो अंग्रेजी के एच आकार की होगी। अंग्रेजी के एच आकार में चारों कोनों पर डॉट डॉट लगी हुई कौन सी ग्रंथि होगी, तो डॉट डॉट वाली आपकी पैराथायरॉयड ग्लैंड होगी। नेक्स्ट देखिएगा, सीने के अंदर थोरेक्स वाले पार्ट के अंदर जलन की जगह एक ग्रंथि होगी जिसको आप थाइमस के नाम से जानते हो। आगे चलिएगा, आपकी जो ये वृक्क है, आपकी जो किडनी है, इन किडनियों के ऊपर है ना कैप लाइक स्ट्रक्चर की जो ग्रंथि होगी उसको हम एड्रिनल ग्रंथि कहते हैं। लास्ट सुनिएगा, जो आपका उदर वाला भाग है, जो नीचे वाला पेट होता है ना, इसको आप उदर कहते हो हिंदी में, इंग्लिश में एब्डोमेन कहते हो, पता होगा आपको, ठीक है। तो एब्डोमिनल कैविटी में यहाँ पर गोल गोल आकार के अंडाशय होते हैं फीमेल के अंदर, जबकि एब्डोमिनल कैविटी से बाहर की तरफ वृषण लगे रहते हैं पुरुषों के अंदर। तो ये फोटो यहाँ पर भाई बना लेना। एक बार मुझे यहाँ पर सभी विद्यार्थी बताएंगे कि सबने नोट कर लिया है तो हम आगे बढ़े। बताइए भाई, सबने नोट कर लिया है क्या? एक बार बताओ यहाँ पर कमेंट करके, फिर आगे बढ़ेंगे हम। चलो, सुजीत, कृष यादव, निर्मा मीणा, प्रिया, बिट्टू, मोहित चौधरी, बहुत बढ़िया भाई। चलिए बढ़ते हैं आगे। सबने बना लिया क्या? माही राजस्थानी, नवीन कौशिक, बच्चे यहाँ पर आज तो भाई बहुत सारे फूल पत्तियां भी भेज रहे हैं, है ना। आज तो कुछ एक विद्यार्थी मुझे यहाँ पर फूल और पत्तियां भी भेज रहे हैं। चलो, लगता है बॉटनी की क्लास को कुछ ज़्यादा ही सीरियस ले लिया है आज, है ना। अर्पिता ने यहाँ पर बॉटनी की क्लास को आज बहुत ज़्यादा सीरियस ले लिया है, इसीलिए मेरे को फूल पत्तियाँ भेज रही है वो, ठीक है। चलो तो अब आगे बढ़ते हैं भाई और बात करना शुरू करते हैं। अब कुछ प्रश्नों को भी करेंगे, कुछ हार्मोन्स को भी करेंगे और लिखना शुरू करेंगे। आगे चलने से पहले वे विद्यार्थी जिनका सपना है एसएससी, है ना, तो वे विद्यार्थी जो रात दिन एक ही स्वप्न देखते हैं और सपने में देखते हैं एसएससी, है ना, जिसका सपना है एसएससी, तो जो यहाँ पर सीजीएल, सीपीओ या सीएचएसएल के लिए तैयारी कर रहे हैं, वे विद्यार्थी हमारे जयपुर वाले सेंटर में 12 तारीख से देखो नया वाला जो हमारा बैच है ये शुरू हो रहा है, तो यहाँ पर ज्वाइन करेंगे, ठीक है। तो वे विद्यार्थी जो एसएससी, सीजीएल, सीपीओ या सीएचएसएल के लिए तैयारी कर रहे हैं इंक्लूडिंग जीडी, वे विद्यार्थी हमारे जयपुर के बैच को यहाँ पर ज्वाइन करेंगे। हमारा जो न्यू बैच है ये 12 अप्रैल को शुरू हो रहा है। टाइमिंग आपकी सुबह सात बजे रहेगी। एड्रेस आपको बता देती हूँ, Hindon Heights, Gopalpura bypass road, Mahesh Nagar police station के पास, जयपुर। तो ज्वाइन नाउ. आगे बढ़ते हैं, चलो नेक्स्ट अब करते हैं कुछ एक प्रश्नों को।
देखिएगा अब आएंगे प्रश्न नंबर वन देखिएगा, पीयूष ग्रंथि कहाँ स्थित होती है? आपको बताना है कि पीयूष ग्रंथि कहाँ स्थित होती है। ऑप्शन ए अग्र मस्तिष्क में, ऑप्शन बी मध्य मस्तिष्क में, ऑप्शन सी पश्च मस्तिष्क में, ऑप्शन डी गले में। इसका आंसर करो फटाफट से, जल्दी से बताओ मुझे। यहाँ पर आपको बताना है कि जो पीयूष ग्रंथि है, जो पिट्यूटरी ग्लैंड है, ये पिट्यूटरी ग्लैंड कहाँ पर स्थित होती है? क्या एंटीरियर ब्रेन में होती है, क्या मिडल ब्रेन में होती है या हिंड ब्रेन में होती है? इसका आंसर करिएगा फटाफट से, जल्दी से सभी विद्यार्थी आंसर करेंगे, आंसर करो जल्दी से, या फिर गले में होती है। वेरी गुड, चलो प्रवीण कुमार वर्मा ने यहाँ पर मुझे सबसे पहले आंसर किया है, तो नोट कर लेना कि हमसे पूछ ले कि ये बताओ कि पिट्यूटरी कहाँ पर होती है, तो पिट्यूटरी हमारे एंटीरियर पोर्शन में होती है या फिर फोर ब्रेन में होती है, ठीक है, फोर ब्रेन में होती है। ध्यान रख लेना कि मस्तिष्क के तीन भाग होते हैं। नंबर वन होता है आपका अग्र मस्तिष्क, बीच का होता है मध्य मस्तिष्क और पीछे का होता है पश्च मस्तिष्क। तो जो अग्र मस्तिष्क है, इस अग्र मस्तिष्क वाले भाग में पीयूष ग्रंथि यानी कि जो पिट्यूटरी ग्लैंड होती है ये स्थित होती है। तो नोट कर लेना कि इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पर ए। आगे बढ़ते कुछ एक प्रश्नों को और करेंगे, फिर यहाँ पर लिखना शुरू करेंगे। सेकंड देखिएगा, एक्रोमेगेली रोग किस हार्मोन की अधिकता से होता है? आपको बताना है कि जो एक्रोमिगोल, एक्रोमेगेली डिजीज है ये कौन से हार्मोन की अधिकता से होता है? ऑप्शन ए वृद्धि हार्मोन यानी GH, option B gonadotropic hormone यानी कि GH, option C oxytocin hormone और ऑप्शन डी वैसोप्रेसिन हार्मोन। इसका आंसर करिएगा फटाफट से, जल्दी से बता दो मुझे यहाँ पर कि भाई जो एक्रोमेगेली डिजीज है, ये एक्रोमेगेली डिजीज जो होती है ये कौन से हार्मोन के एक्सेस होने से होती है, अधिकता से होती है। ऑप्शन ए चेक करिएगा वृद्धि हार्मोन, ऑप्शन बी चेक करिएगा यहाँ पर gonadotropic hormone, option C check करिएगा ऑक्सीटोसिन हार्मोन और ऑप्शन डी चेक करिएगा यहाँ पर वैसोप्रेसिन हार्मोन। आंसर करो फटाफट से। वेरी गुड वेरी गुड। चलो वे विद्यार्थी यानी I believe Sanjay, Sujit Krish Yadav है ना, माही राजस्थानी, राज परिहार, मोहित चौधरी, जिन विद्यार्थियों ने ए आंसर किया है उनका बिल्कुल सही है। तो नोट कर लेना कि जो एक्रोमेगेली डिजीज है ये एक्रोमेगेली डिजीज वृद्धि हार्मोन की अधिकता से होती है, ग्रोथ हार्मोन की अधिकता से होती है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं एक आध और प्रश्न की, फिर यहाँ पर पिट्यूटरी ग्लैंड यानी पीयूष ग्रंथि के बारे में पढ़ाऊंगी, साथ ही साथ आठ हार्मोन आपको याद करा के जाऊंगी, ठीक है। तो ये वाला प्रश्न देखो एक बार, चेहरे पर तिल धब्बे निशान कौन से हार्मोन की अधिकता से आते हैं? तो अगर आपके फेस के ऊपर भी कोई निशान है, कोई तिल है, कोई आ, मैं कह सकती हूँ धब्बे है, तो ये किसकी अधिकता से आते हैं? ऑप्शन ए चेक करिएगा MSH hormone, option B check करिएगा TSH hormone, option C check करिएगा यहाँ पर ACTH hormone, option D check करिएगा मेलाटोनिन। आंसर करो फटाफट से, जल्दी से बताओ। यहाँ पर आप सभी को बताना है कि भाई चेहरे के ऊपर जो तिल धब्बे निशान है ये किस कारण से आते हैं? क्या ये एमएसएच के कारण आते हैं, क्या ये टीएसएच के कारण आते हैं, क्या ये एसीटीएच के कारण आते हैं, या फिर ये मेलाटोनिन के कारण आते हैं? आंसर करो फटाफट से। चलो बहुत बढ़िया, सबका गलत है भाई, है ना, सभी का गलत है। सिर्फ एक मैं मोहित, मोहित चौधरी को छोड़ दूं तो सभी विद्यार्थियों ने कट कॉपी पेस्ट मारा है और सबका गलत है। भूर सिंह और एक बच्चे का नाम है मोहित, इन दो विद्यार्थियों ने सही उत्तर दिया है, ठीक है। तो नोट कर लेना भाई, एमएसएच हार्मोन के कारण चेहरे पर तिल धब्बे निशान आते हैं, ठीक है। तो एक प्रश्न और करो फिर आगे बढ़ते हैं। चलो नेक्स्ट देखिएगा, दुग्ध निर्माणकारी हार्मोन या लैक्टोजेनिक हार्मोन के नाम से किसको जाना जाता है? ऑप्शन ए प्रोलैक्टिन हार्मोन जो कि पीयूष ग्रंथि से निकलता है, ऑप्शन बी प्रोलैक्टिन हार्मोन जो कि पीनियल ग्रंथि से निकलता है, ऑप्शन सी पीटोसिन हार्मोन जो कि आपके पिट्यूटरी यानी पीयूष ग्रंथि से निकलता है, ऑप्शन डी ऑक्सीटोसिन हार्मोन जो कि पीयूष ग्रंथि से निकलता है। इसका आंसर करिएगा, इसका उत्तर करो फटाफट से, बताओ यहाँ पर कि प्रश्न संख्या आठ का उत्तर क्या होगा। जो पहले से पढ़ के बैठे हैं वो मुझे यहाँ पर कोशिश करेंगे आंसर देने की, ठीक है। जल्दी से बताओ कि भाई जो दुग्ध निर्माणकारी हार्मोन है, जो लैक्टोजेनिक हार्मोन है, ये लैक्टोजेनिक हार्मोन कौन सा होगा, ठीक है। क्या ये प्रोलैक्टिन हार्मोन पीयूष ग्रंथि वाला होगा? क्या ये प्रोलैक्टिन हार्मोन पीनियल ग्लैंड वाला होगा? क्या ये पिटोसिन हार्मोन पीयूष ग्रंथि वाला होगा? क्या ये ऑक्सीटोसिन हार्मोन पीयूष ग्रंथि वाला होगा? इसका आंसर करिए। अनुश्रुत, अनुश्रुत, बिट्टू शर्मा, बिट्टू शर्मा और I believe Sanjay, Govind Naval, Ritansh Mishra, very good, बहुत बढ़िया, लक्ष्मीधर नायक, इन सभी विद्यार्थियों का सही है भाई, है ना, इन सभी का बिल्कुल सही है। प्रवीण कुमार वर्मा, यहाँ पर एचसीजी को मत लेके आओ बेटा, एचसीजी यहाँ पर ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिक हार्मोन होता है जो प्रेगनेंसी की जांच में काम आता है। तो यहाँ पर देखो कि इसका उत्तर हो जाएगा प्रोलैक्टिन हार्मोन। नोट करिएगा, प्रोलैक्टिन हार्मोन पीयूष ग्रंथि वाला। अब आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर लिखना शुरू करते हैं पीयूष ग्रंथि के बारे में। तो फर्स्ट नंबर पर लिखिएगा पीयूष। लाओ यहाँ पर पीयूष को समझाते हैं आज पीयूष को। पीयूष ग्रंथि, पिट्यूटरी ग्लैंड, फर्स्ट नंबर लिखिएगा पिट्यूटरी ग्लैंड। सबसे पहले तो देखो इसकी कंप्लीट लोकेशन मैं आपको बताने वाली हूँ, क्योंकि नर्वस सिस्टम जो कि तंत्रिका तंत्र है ये भी हमारे सिलेबस में है, तो मैं कोशिश करूंगी कि आपको कंप्लीट यहाँ पर बता दूं कि भाई पीयूष ग्रंथि आखिरकार स्थित कहाँ होती है। तो सबसे पहले यहाँ पर लिखती हूँ स्थिति यानी कि लोकेशन। ये लो इसकी स्थिति बताते हैं अभी आपको। तो पॉइंट टू पॉइंट यहाँ पर लिखाती जाऊंगी, पॉइंट टू पॉइंट अपनी कॉपी में नोट करते जाना। हमसे पूछे कि ये बताओ कि पीयूष ग्रंथि कहाँ पाई जाती है, तो हम कहेंगे कि मैडम मस्तिष्क वाले भाग में होती है, मतलब ब्रेन वाले भाग में होती है। अच्छा, हमसे कोई कहे कि ये बताओ कि ब्रेन के अंदर तो होती है लेकिन कौन सा वाला ब्रेन, तो ध्यान रखना अग्र मस्तिष्क में होगी, फोर ब्रेन में होगी।
अग्र मस्तिष्क में होगी, फोर ब्रेन में होगी। हमसे कोई कहे कि अग्र मस्तिष्क में भी कहां पर होगी, कौन से सिफेलॉन में होगी, तो यहाँ पर लिखना कि अग्र मस्तिष्क में जो डायनसिफेलॉन है, इस डायनसिफेलॉन वाले भाग में होगी, ठीक है। तो डायनसिफेलॉन वाले पोर्शन में होगी। अच्छा, डायनसिफेलॉन के भी कौन से पोर्शन में होगी, तो डायनसिफेलॉन के हाइपोथैलेमस वाले भाग में होगी। लिखना यहाँ पर हाइपोथैलेमस वाले भाग में होगी। हमसे कोई कहे कि क्या हाइपोथैलेमस से डायरेक्टली जुड़ी रहती है, तो हम कहेंगे मैम क्या मजाक कर रहे हो, हाइपोथैलेमस से एक धागा निकलेगा, इस धागे के नीचे ऐसे मटर के समान यहाँ पर लगी रहती है हमारी पीयूष ग्रंथि। तो ध्यान रख लेना कि पिट्यूटरी ग्लैंड की अगर आपसे पूछ ले कि बताओ भाई कि एग्जैक्ट लोकेशन क्या है, तो हम कहेंगे मस्तिष्क यानी कि ब्रेन, ब्रेन का कौन सा पार्ट, तो अग्र मस्तिष्क यानी कि फोर ब्रेन। हमसे कह दे फोर ब्रेन का कौन सा भाग, तो हम कहेंगे डायनसिफेलॉन वाला। हमसे कह दे कि डायनसिफेलॉन में कौन, तो डायनसिफेलॉन में हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस से क्या डायरेक्टली जुड़ी हुई है, तो हाइपोथैलेमस से एक धागा धागा निकलेगा जिसे इनफंडिबुलम कहते हो। इस इनफंडिबुलम के नीचे की तरफ मटर के समान लगी रहती है आपके पीयूष ग्रंथि। तो ध्यान रख लेना कि ये क्या है, तो ये इनफंडिबुलम है, इनफंडिबुलम है। अब एक बात और बताती हूँ, देखो ये जो पीयूष है ना, इस पीयूष की भाई जो सिक्योरिटी है, ये सिक्योरिटी बहुत ज्यादा टाइट है, बहुत ज्यादा खतरनाक है। तो आपसे पूछते हैं कि ये बताओ कि इस पीयूष को सिक्योरिटी कौन देता है, सुरक्षा कौन देता है, तो हम कहेंगे कि देखो मैम एक बोन होती है जिसका नाम होता है स्फिनॉइड बोन। इस स्फिनॉइड बोन से बनी हुई एक गुहा होती है, कैविटी होती है, जिसे सेला टर्सिका कहते हैं। इस सेला टर्सिका वाले भाग के अंदर पीयूष ग्रंथि यहाँ पर लटकती रहती है। तो ध्यान रख लेना कि ये जो बोन है, ये बोन कौन सी हो जाएगी, तो स्फिनॉइड हो जाएगी। लिख लेना यहाँ पर स्फिनॉइड हो जाएगी। आगे काम आएगा जब आपको मैं पढ़ाऊंगी कंकाल तंत्र, तो वहां पर आठ हड्डियां बताऊंगी कपाल की, है ना, तो उसमें एक नाम आएगा स्फिनॉइड। तो ध्यान रखना कि जो स्फिनॉइड हड्डी है, इस स्फिनॉइड हड्डी की जो ये यहाँ पर खांच है, जो ये यहाँ पर ग्रूव है, जिसको आप सेला टर्सिका कहते हो, इस सेला टर्सिका के अंदर ये बंद रहती है, ठीक है, सेला टर्सिका खांच में बंद रहती है। तो I hope यहाँ पर आपको ये तो समझ में आ गया होगा कि जो पिट्यूटरी ग्लैंड है, ये पिट्यूटरी ग्लैंड बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी के साथ में रहती है, बहुत ज़्यादा सुरक्षा के साथ में रहती है। आगे चलते हैं चलो और बात करते हैं कुछ एक हार्मोन्स की, ठीक है। तो अब हार्मोन पे चलते हैं। अब एक आध विद्यार्थी तो यहाँ पर ऐसे ही नाराज हो जाते हैं, बोलते हैं कि मैम आप मेरा नाम ही नहीं ले रहे हो। अरे बेटा नाम में क्या लिखा हुआ है, जो आपको पढ़ाया जा रहा है उसको नोट करो आप, है ना। जब अच्छे अच्छे आंसर करोगे तो आपका नाम मैं हजार बार लूंगी, है ना, चिंता मत करो। यहाँ पर लिखेगा आप पीयूष ग्रंथि से निकलने वाले हार्मोन, लिखो पीयूष ग्रंथि से निकलने वाले हार्मोन।
ये है काम की चीज, ये लिखिएगा। देखो आज की क्लास में तो मुझे लग रहा है केवल हार्मोन के ही नाम लिख पाएंगे हम, तो एक बार यहाँ पर हार्मोन्स के नाम लिख लेते हैं। सबसे पहले ध्यान रखना टोटल आठ हार्मोन निकलेंगे भाई, है ना, पीयूष ग्रंथि से आठ हार्मोन निकलेंगे। कौन कौन से हैं? तो नंबर वन लिखिएगा जी एच, या जिसे आप एस टी एच कहते हो, तो पूरा नाम लिखिएगा ग्रोथ हार्मोन, या जिसको आप कहोगे वृद्धि हार्मोन। सेकंड यहां पर लिखिएगा सोमेटोट्रॉपिक हार्मोन, सोमेटोट्रॉपिक हार्मोन। ये लो, पहले पहले हार्मोन का नाम याद कर लेना, ग्रोथ हार्मोन या जिसको एस टी एच सोमेटोट्रॉपिक हार्मोन कहते हैं, वृद्धि हार्मोन कहते हैं। सेकंड का नाम लिखिएगा यहाँ पर, दूसरे का नाम लिखिएगा, दूसरे का नाम लिखिएगा M S H, melanocyte stimulating hormone, melanocyte stimulating hormone. Next third number पर, थर्ड नंबर पर लिखिएगा, यहां पर लिखिएगा टी एस एच हार्मोन, और इसका पूरा नाम लिखिएगा thyroid stimulating hormone, thyroid stimulating hormone. देखो नाम इतने बड़े बड़े हैं कि विद्यार्थी यहाँ पर डर जाते हैं कि भाई ये ये क्या नाम लिखा रहे हैं, तो टेंशन की कोई बात नहीं है, काम इनके बहुत छोटे छोटे हैं। कल की क्लास में पढ़ोगे तो आपको भी लगेगा कि ये भी क्या हम पढ़ सकते हैं क्या। तो ध्यान रख लेना, ए सी टी एच का पूरा नाम लिखना अड्रीनो कॉर्टिकोट्रॉपिक हार्मोन। सबके बारे में पढ़ाऊंगी मैं और वो सारे क्वेश्चन कराऊंगी जो एसएससी में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो चार हार्मोन के नाम लिखे हैं मैंने। पहला लिखा है यहाँ पर जीएच, जिसको आप ग्रोथ हार्मोन इन, इन इंग्लिश कहोगे, सोमेटोट्रॉपिक हार्मोन कहोगे, हिंदी में वृद्धि हार्मोन, सोमेटोट्रॉपिक हार्मोन। सेकंड देखो MSH, melanocyte stimulating hormone. Number third देखो TSH, thyroid stimulating hormone. Number चौथा देखो ACTH, adrenocorticotropic hormone. पांचवें नंबर पर लिखती हूँ अब पांचवा हार्मोन, ठीक है। तो नंबर पांच लिखिएगा, यहाँ पर लिखिएगा प्रोलैक्टिन हार्मोन, प्रोलैक्टिन हार्मोन, ठीक है, दूध बनाने वाला है ये। नंबर छठा लिखिएगा ऑक्सीटोसिन हार्मोन, ऑक्सीटोसिन हार्मोन, जिसको आप पीटोसिन हार्मोन भी कहते हो, कभी-कभी पिटाई करवा देता है तो इसको हम पीटोसिन कह देते हैं, ठीक है, तो पीटोसिन हार्मोन। आगे बढ़ते हैं, नंबर सात लिखते हैं। नंबर सातवां लिखिएगा एडीएच, यानी एंटी डायूरेटिक हार्मोन, या फिर जिसको हम वैसोप्रेसिन हार्मोन कहते हैं, वैसोप्रेसिन हार्मोन कहते हैं। और लास्ट लिखिएगा भाई, लिखिएगा गोनेडोट्रोपिक हार्मोन, गोनेडोट्रोपिक हार्मोन। तो ये आठ नाम आज आपके पास में होमवर्क के रूप में रहेंगे। इन आठों नामों को थोड़ा सा याद कर लेना। कल की क्लास में इन आठों हार्मोन से कौन-कौन से प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं, है ना, और ये क्या-क्या काम करते हैं उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। चलो तो समय हमारे यहाँ पर भाई समाप्त हो गया है, है ना, तो कक्षा को समाप्त करते हैं। क्लासेस आपको कैसी लग रही है कमेंट करके बता सकते हो। कोई सुझाव है तो सुझाव आपका आमंत्रित है। क्लास पूरी देख लेते हो, लाइक करते नहीं हो, शेयर करते नहीं हो, तो लाइक भी किया करो और शेयर भी किया करो। चलो मिलते हैं कल, धन्यवाद।